हाय स्टूडेंट, जैसे कि हमारा टैक्सेशन में chapter 6 income from house property चल रहा है और लास्ट वीडियो में मैंने आपको इलस्ट्रेशन 3 समझाया जिसमें हमने GAV gross annual value सीखी। आज भी हम GAV ही कर रहे हैं, ग्रॉस एनुअल वैल्यू। थोड़े थोड़े चेंजेस हैं। अगर जो आपने इलस्ट्रेशन मतलब लास्ट के दो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले वो दो वीडियो देखें तो ही ये आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो इलस्ट्रेशन 4 पढ़ रहा हूँ, उसकी मीनिंग समझें। देखो हमें क्या मिला हुआ है। इलस्ट्रेशन 4 क्या बता रहा है, determine GAV gross annual value हमें फाइंड करनी है of let out property. Let out मतलब रेंट पे दी गई है, ठीक है। ऑन बाय श्री अमीन भाई, अमीन भाई की प्रॉपर्टीज आपको दी हुई है नीचे फॉर असेसमेंट ईयर 2022-23। तो उसके चार हाउस हैं, house number 1, house number 2, house number 3, house number 4, ठीक है। ये चार हाउस हैं, उसमें हमें GAV find करना है। किस तरह फाइंड करेंगे, देखो सबसे पहले मिला क्या हुआ वो देखो आप। ये हमें म्यूनसिपल वैल्यू दी हुई है, उसके बाद फेयर रेंट दिया हुआ है, स्टैंडर्ड रेंट दिया हुआ है, और उसके बाद rent of monthly rent, rate of monthly rent of period when house was in occupation of tenant, मतलब ये मंथली रेंट बता रहा है, मंथली एक महीने का। तो हम इसको 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरे साल का रेंट रिसीव्ड या रेंट रिसीवेबल मिल जाएगा, ठीक है ना, वो हमें मिलेगा। और इसमें आप देख सकते हो वैकेंसी पीरियड भी है। तो हम जो लास्ट वीडियो इलस्ट्रेशन 3 किया था उसमें ये सब चीज़ें मिली हुई थी, म्यूनसिपल वैल्यू भी मिली हुई थी, एक्सपेक्टेड रेंट भी मिला हुआ था, स्टैंडर्ड रेंट भी मिला हुआ था, और रेंट रिसीवेबल भी मिला हुआ था, और वैकेंसी पीरियड भी मिला हुआ था, ठीक है। एक चीज़ और बढ़ गई यहाँ पे, आप देख सकते हो अनरियलाइज रेंट। अनरियलाइज रेंट मतलब जो टेनेंट है जिसको आपने रेंट पे दिया है, भाड़े पे दिया है, वो पैसे नहीं दे के गया, अनरियलाइज रेंट है, ठीक है। अनरियलाइज रेंट मतलब रेंट नहीं मिला, ठीक है। कितना नहीं मिला, ये 2240 फर्स्ट हाउस में नहीं मिला, 6720 सेकंड हाउस में नहीं मिला, थर्ड हाउस में 3200 एंड फोर्थ हाउस में 11,200, ये नहीं मिले पैसे, ठीक है, अनरियलाइज रेंट। तो अभी अनरियलाइज रेंट हो तो GAV कैसे फाइंड करते हैं तो वो आप भी समझते हैं। देखो पहले तीन स्टेप तो जैसे करते हो वैसे ही है। आप देखो जैसे कि पहला स्टेप हमारा हाउस नंबर 1 के लिए कर रहे हैं। पहला स्टेप हमारा सिंपल जैसे करते हैं, म्यूनसिपल वैल्यू फेयर वैल्यू, ठीक है, दोनों में से जो बड़ा होगा, दोनों में से बड़ा 23,200, ओके। स्टेप 2 में ये स्टेप 1 की जो वैल्यू आई 23,200 और स्टैंडर्ड रेंट जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है उन दोनों में से छोटा लोअर वैल्यू कौन सी है, छोटी वैल्यू 22,720, ठीक है। और उसके बाद स्टेप 3 में थोड़ा सा चेंज है, अनरियलाइज रेंट आ गया इसकी वजह से।
तो आप देख सकते हो स्टेप 3 में value of step 2, step 2 की जो वैल्यू हमने निकाली 22,720, ऊपर लोअर वैल्यू देखी है हमने, ठीक है ना। जो स्टेप 2 की वैल्यू है वो 22,720 और एनुअल रेंट रिसीवेबल, अभी एनुअल रेंट रिसीवेबल आप देख सकते हो ये पर मंथ आपको दिया गया है, पर मंथ है 22,000 सॉरी 2240, 2240 पर मंथ का है। और ये अनरियलाइज रेंट है, ध्यान रखना 2240, ये भी हमें माइनस करना है। तो देखो किस तरह होगा ये हमारा, देखो ये जो है ना स्टेप 3 एनुअल रेंट रिसीवेबल जो है ना वो कैसे निकालना है, ये 2240 एक मंथ का, इसको मैं 12 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 12 मंथ का आ जाएगा, और उसमें से माइनस करना है अनरियलाइज रेंट। अनरियलाइज रेंट आपको जो क्वेश्चन में दिया गया है 2240 जो दिया गया वो माइनस, मतलब पहले 12 से मल्टीप्लाई करो फिर उसमें से ये माइनस करो तो ये वाली अमाउंट आएगी 24,640। मीन्स इसको 12 से मल्टीप्लाई किया तो ये वैल्यू आई 26,880। इसमें से अनरियलाइज रेंट ये 2240 माइनस किया तो 24,640 आया। तो अभी ये 22,720 और 24 इन दोनों में से हायर वैल्यू, बड़ी वैल्यू कौन सी है 24,640, इस तरह, ठीक है ना, ये है। अभी इसमें से भी वैकेंसी पीरियड माइनस करना है, वैकेंसी पीरियड भी दिया हुआ है हमें, तो ये वैल्यू ऑफ स्टेप 3 जो आई, ठीक है, वो और माइनस करना है loss due to vacancy period. तो वैकेंसी क्या थी, 15 डेज थी, आप देख सकते हो वैकेंसी जो है 15 डेज है, है ना। तो एक मंथ का इतना है 2240, तो 15 डेज, आधा मंथ हो गया, तो 15 डेज का कितना आधा हो जाएगा 1120 हो जाएगा, वो आपको खाली माइनस करना है। आप देख सकते हो, देखो वैल्यू ऑफ स्टेप 3 24,640, उसमें से माइनस करना है लॉस ड्यू टू वैकेंसी, तो 2240 इंटू 15/30 किया, क्योंकि मंथ में 30 डेज होते हैं, तो मतलब डेज के हिसाब से 15 डेज दिया हुआ है, इसकी वजह से ऐसे किया हुआ है, और ये पर मंथ है तो 1120, या सिंपल आप समझ सकते हो पूरे मंथ का 2240 है, तो आधे मंथ का कितना हुआ 15 डेज, मतलब हाफ मंथ हुआ, हाफ मंथ का कितना होगा उसको 2 से डिवाइड कर दो 1120, तो ये माइनस करूंगा तो क्या आया 23,520। ये आपका फाइनल GAV हुआ, final gross annual value 23,520, simple, ठीक है। तो ये इसमें आपको खाली ध्यान रखना है स्टेप 3 में जो एनुअल रेंट रिसीवेबल आप निकाल दियो ना, वो उसमें से अनरियलाइज रेंट हमें माइनस करना है, ठीक है। फिर उसको देखना है हायर वैल्यू कौन सी है उसके बाद, ये ध्यान रखना, ठीक है। अभी इसी तरह ही हम हाउस नंबर 2 करें। हाउस नंबर 2 में देखो पहले क्या क्या मिला हुआ है हमें, सब चीज़ें दी हुई है। ये हमारी म्यूनसिपल वैल्यू, फेयर वैल्यू और स्टैंडर्ड रेंट, और ये पर मंथ का रेंट है, और 2 मंथ का आपको रेंट वैकेंसी है, नहीं मतलब खाली है, ठीक है ना, वैकेंसी है। और अनरियलाइज रेंट देखो कितना है 6720, ये स्टेप 3 में 6720 अनरियलाइज रेंट में से हम माइनस, मतलब जो रेंट रिसीव्ड होगा उसमें से ये माइनस करेंगे अनरियलाइज रेंट। तो आप देख सकते हो हाउस नंबर 2, ठीक है। तो पहले तो स्टेप 1 में म्यूनसिपल वैल्यू और फेयर वैल्यू जो मिली हुई है उन दोनों में से बड़ी कौन सी वैल्यू है 29,600।
ये पहला स्टेप हुआ। स्टेप 2, जो स्टेप 1 की वैल्यू आई 29,600 और स्टैंडर्ड रेंट 27,000 जो क्वेश्चन में दिया गया है, दोनों में से छोटा लोअर वैल्यू 27,000। आ जाओ थर्ड स्टेप में। थर्ड स्टेप में कैसे करोगे, जो स्टेप 2 की वैल्यू आई 27,000 ऊपर हम करके जो स्टेप 2 की वैल्यू आई और उसमें से ये एनुअल रेंट रिसीव्ड या रिसीवेबल, तो एनुअल रेंट रिसीवेबल कैसे निकालोगे, पर मंथ का 2240 है, 12 से मल्टीप्लाई करूंगा पूरे साल का कितना हो जाएगा 26,880। उसमें से अनरियलाइज रेंट आपको क्वेश्चन में दिया गया 6720, वो आपको माइनस करना है। तो इसमें से ये माइनस करोगे तो ये आपका आ जाएगा 20,160। अभी इन दोनों में से बड़ा देखना है 27 और 20, तो बड़ी वैल्यू कौन सी हुई 27,000। तो आपकी वैल्यू ऑफ स्टेप 3 27,000, उसमें से माइनस करूंगा लॉस ड्यू टू वैकेंसी, और वैकेंसी 2 मंथ थी, एक मंथ का रेंट है 2240, तो 2 मंथ का कितना हो गया 4480, वो आपको माइनस करना है सिर्फ, तो ये आ जाएगा 22,520। तो ये आपकी हो गई फाइनल एनुअल GAV, ठीक है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू हो गई, ठीक है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू। तो सिंपल है, ये ध्यान रखना है, ओके। अभी इसी तरह हाउस नंबर 3 में हम देखें, हाउस नंबर 3 में भी सब चीज़ें वही दी हुई हैं, आप देख सकते हो। ये म्यूनसिपल वैल्यू है, ये फेयर वैल्यू है, ये स्टैंडर्ड रेंट है, और पर मंथ का रेंट 4480 है, पर मंथ का है, ध्यान रखना 4480, और एक मंथ वैकेंसी है, और अनरियलाइज रेंट कितना है 3200 है, ठीक है, 3200, ये हम माइनस करेंगे 3200 थर्ड स्टेप में, ओके। देखो सेम प्रोसेस है, तो इस तरह हम फाइंड करेंगे। आप देख सकते हो ये house number 3 step 1 simple जैसे करते हैं, म्यूनसिपल वैल्यू और फेयर वैल्यू, ठीक है, जो दी हुई है उन दोनों में से बड़ी वैल्यू 67,200। आ जाओ स्टेप 2 में, स्टेप 1 की जो वैल्यू है 67,200 और स्टैंडर्ड रेंट आपका 56,000, दोनों में से छोटी वैल्यू कितनी है 56, इन दोनों में से छोटा कौन सा हुआ 56,000, लोअर वैल्यू। फिर आ जाओ स्टेप 3 में, स्टेप 3 में ये स्टेप 2 की जो वैल्यू आई 56,000 और ये annual rent receivable, annual rent receivable किस तरह निकालोगे, 4480 पर मंथ है, उसको 12 से मल्टीप्लाई करूंगा तो पूरे साल का आ जाएगा, वो आएगा 53,760। और आपको अनरियलाइज रेंट दिया हुआ है 3,200, वो माइनस कर दो, ये माइनस करोगे, इसमें से ये माइनस करोगे तो ये आ जाएगा 50,560। तो इन दोनों में से बड़ा आप देख सकते हो, ऊपर स्टेप 2 की वैल्यू 56,000 और ये अनरियलाइज रेंट माइनस करने के बाद 50,000 है, इन दोनों में से बड़ा कौन सा है 56,000, 56,000 है, ठीक है ना, ये तो 56,000 है, तो वो आपकी मतलब स्टेप 3 की वैल्यू हुई, ठीक है ना। तो वैल्यू ऑफ स्टेप 3 ये हुआ। और loss due to vacancy period, एक मंथ वैकेंसी था, हमने ऊपर देखा एक मंथ वैकेंसी था और एक मंथ का रेंट कितना है 4480 इंटू 1 करूंगा, एक मंथ का मतलब वैकेंसी है तो वो माइनस करूंगा तो आ जाएगा 51,520। ये आपकी आ गई final GAV, gross annual value, ठीक है, इस तरह। अभी एक और हाउस है, हाउस नंबर 4 देखें हम, देखो उसमें भी सेम ही चीज़ें मिली हुई है हमें, सिंपल। आप देखो ये हमें म्यूनसिपल वैल्यू दी हुई है इसके बाद फेयर वैल्यू दी हुई है और उसके बाद स्टैंडर्ड रेंट दिया हुआ है और उसके बाद पर मंथ रेंट दिया हुआ है और 3 मंथ वैकेंसी है, ध्यान रखना वैकेंसी 3 मंथ की है और अनरियलाइज रेंट 11,200 है, तो 11,200 हम माइनस करेंगे, ठीक है ना। तो सेम ही प्रोसेस करेंगे। आप देखो हाउस नंबर 4, ओके, आप देख सकते हो ये हाउस नंबर 4 हमारा। Step 1 same, municipal value fair value दोनों में से बड़ी वैल्यू कौन सी है, आप देख सकते हो 26,400। ये वैल्यू हुई स्टेप 1 की। आज जाओ स्टेप 2 में करें, स्टेप 1 की वैल्यू हुई 26,400। इसके बाद स्टैंडर्ड रेंट आपका ये क्वेश्चन में जो दिया हुआ है, इन दोनों में से लोअर वैल्यू, छोटी वैल्यू कौन सी है, 23,920। अभी ये स्टेप 2 की जो वैल्यू है 23,920। अभी आ जाओ एनुअल रेंट रिसीवेबल, वो कितना था 2240 पर मंथ है, 12 से मल्टीप्लाई करूँगा साल का आ जाएगा 26,880। और अनरियलाइज रेंट आपको दिया हुआ है 11,200, वो माइनस कर दूँ तो कितना होगा एनुअल रेंट रिसीव्ड या रिसीवेबल 15,680। अभी इन दोनों में से बड़ी वैल्यू कौन सी है, ये है 23,920, ठीक है। तो ये स्टेप 3 की वैल्यू हुई, स्टेप 3 की वैल्यू 23,920, इसमें से माइनस करूँगा loss due to vacancy, vacancy 3 month है, पर मंथ रेंट 2240 है, 3 मंथ का 3 से मल्टीप्लाई करूँगा 6720, माइनस करूँगा तो फाइनल GAV आ गई हमारी 17,200, ठीक है। तो इस तरह करना है। तो आपको GAV find करना है तो कौन सी कौन सी वैल्यू मिली हुई है वो सब आपको देखना है, ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा सम कंप्लीट हो गया। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, thank you.